हम बनाएंगे mango bread pudding जो अब टॉस करके रख देना है एक baking dish में ठीक है सो यहां मेरे पास bread है bread के मैं corners काट लूँगी mango तो मैंने काट के ready करके रख दी थी लेकिन bread मैंने नहीं काटी थी सो हमें cubes चाहिए आज not slices इस तरहां cubes कर दीजेगा ठीक है पासी डबल रोटी is the best thing to use for your bread pudding उसमें काम आजाती है और यह साइज जो है उसको पहंकियेगा नहीं उसको आप कर दीजेगा टोस्ट अवन में और bread sticks की तोर पर खा लीजिए या फिर उसको क्रश करके उसका आप bread crumb बना लीजिए bread crumbs भी कितने महेंगे हो गए है everything has gone up so जितनी चीजें आप वेस्ट कम करें घर में और उनी को इस्तमाल करें वो बहतर रहेगा sugar बन जाए सारे ठीक है यह bread crumbs bread cubes sorry यह तरहां की cubes ठीक है यह भी कर लेते हैं ठीक है यह हो गया ओके अब मैं डिश लिया हूं ताके इसमें मुझे रखना है बड़ी डिश लीजेगा सुब्रेड और मैंगो पीसेज डिस्रिब्यूट कर दीजेगा ताके मिक्स हर जगा हो जाए और प्रेड भी हर जगा हो मैंगो भी हर जगा हो ठीक है अच्छा अब क्या करना है हमने अच्छा शुगर है दूध है और चीनी है वेनिला एसंस है और एलाइची का पाउडर है सो वह एक और मैं बोल ले लूँ जिसमें हम इसको मिक्स कर देंगे तो मुझे दो कप दूछ चाहिए कि अ ठीक है उसमें हम तीन अदद अंडे डालेंगे फैंट लीजेगा विस्के साथ कर दूद दो कप तीन अदद अंडे वेनिला एसंस मैंगो एसंस भी डाल सकते हैं और चोटी हारी एलाइची का पाउडर कार्डेमम पाउडर ठीक है प्रेट के क्यूब्स और मैंगो पीसिस यहां है दूद चीनी चौथाई कप जितनी चीनी वेनिला एसंस अंडे और एलाइची ठीक है अब इसको आपने अच्छी तरहां इसके उपर डाल देना है इस तरहां और ब्रेट पुडिंग के बारे में जब भी मैं ब्रेट हूँ हमेशा में आप लोगों को यह बात याद दिलाती हूँ कि ब्रेट पुडिंग में सोकिंग का टाइम बहुत जरूरी है ठीक है याद है ना आप लोगों को सो वाट यू नीद तो इस ब्रेट को सोक करना बहुत जरूरी है इस तरहां पूरी ब्रेट अंदर सोक होनी चाहिए, कोई सी भी और फ्रूट के साथ कर सकते हैं, चेरी भी हैं, चेरी से भी कर सकते हैं, चेरी और बनाना और मैंगो, एपरिकोट यानि खुबानी बीज निकाल के और इस तरहां हाँ चीज मिक्स करके रखिये, ठीक है, सोक करने का आप टाइम दीजेगा, ब्रेट सोक प हैं, डीलक्स ट्राइ आयन इनिक्स की तरफ से आज गिफ्ट है, आज क्या पूछू मैं, चिकन बन रहा है, तो चिकन से बनने वाले रेसिपीस के वाज, अच्छे से कोई नाम हा, बिर्यानी पुलाव नहीं बोलिएगा, चिकन से बनने वाली रेसिपीस के नाम, मसाला एव डॉट इट विट बटक लिखा है ना रेसिपी में, इसका मतलब यह है, अब आप इसको बेक करने रख देंगे, सही है, दूद, अंडे, इलाइची पावडर, चीनी, वेनिला एसंस, मिक्स कर दिया, डबल रोटी के क्यूब साइज निकाल के और आम काटके रग दी, और फ पास यहां पिस्ते हैं, वो छिड़क देंगे कलर के लिए, that's it.